यह akashvani है। क्षेत्रीय लोक एवं सुगम संगीत के राष्ट्रीय कार्यक्रम में आज़ादी के अमृत महोत्सव के अंतर्गत आज आप पहले सुनेंगे आकाशवाणी जालंधर की प्रस्तुति संगीत रूपक - महक आज़ादी की, और उसके बाद आकाशवाणी भोपाल की प्रस्तुति जयति जय भारती। तो आइए पहले सुनते हैं आकाशवाणी जालंधर की प्रस्तुति संगीत रूपक - महक आज़ादी की। आलेख सुखविंदर अमृत, वाचक मोनिका मेहता एवं परमजीत सिंह।
15 अगस्त 1947 जब पहली बार लाल किले पर तिरंगा झंडा लहराया, देश स्वतंत्र हुआ। देशवासियों के मुखमंडल पर स्वतंत्रता की भोर का उल्लास छलका।
After India's independence, when the auspicious tricolor was unfurled and waved for the first time on 15 August 1947, countenances of Indian citizens illumined with an exquisite solace.
निसंदेह लोगों के हृदय में राष्ट्र विभाजन की गहन पीड़ा भी थी, किंतु एक असीम संतुष्टि भी थी कि परतंत्रता की बेड़ियों से पांव बंधन मुक्त हो गए हैं, कि अब अपनी धरती को हम अपना कह सकते हैं, कि अब यहाँ की वायु भी हमारी है, जल हमारा है, खेत भी हमारे हैं तथा खून पसीना बहाकर अर्जित किया गया अन्न व धन भी हमारा है।
They felt they had been ushered into a bright era from the dark ages. They had this realization that the doors of justice had been opened to them as they had stepped into an arena of brightness from a tunnel of darkness.
हम अंधियारे युग से उजियारे युग में पदार्पण कर चुके हैं। हमारे लिए स्वर्णिम भविष्य के कपाट खुल गए हैं कि अब अन्याय, जबर जुल्म, घृणा एवं तिरस्कार का युग समाप्त हो गया है। अब अधिकार, सत्य, सम्मान तथा न्याय का युग आ गया है। इस अपार हर्ष से देशवासियों का रोम रोम पुलकित हो उठा।
पहली बार किले ते तिरंगा झुलिया, पहली बार किले ते तिरंगा झुलिया।
तिरंगा झुलिया, तिरंगा झुलिया, तिरंगा झुलिया, तिरंगा झुलिया। सदियां दी गल जो गुलामी ले गई,
उतरी है बेड़ी ते पज़ेब पै गई।
ओ सदियां दी गल जो गुलामी ले गई,
उतरी है बेड़ी ते पज़ेब पै गई।
टुट गईयां कड़ियां जी भाग खुलिया,
पौना विच सजरा कुमार खुलिया, पौना विच सजरा कुमार खुलिया।
तिरंगा झुलिया, तिरंगा झुलिया, तिरंगा झुलिया, तिरंगा झुलिया। ओए कह के सानू ना बुलाऊ कोई भी,
लुट के कमाइयां ना लजाऊ कोई भी।
ओ ओए कह के सानू ना बुलाऊ कोई भी,
लुट के कमाइयां ना लजाऊ कोई भी।
खिंड गया नूर जी हनेर भुलिया,
पौना विच सजरा कुमार खुलिया, पौना विच सजरा कुमार खुलिया।
तिरंगा झुलिया, तिरंगा झुलिया, तिरंगा झुलिया, तिरंगा झुलिया।
ਘਰ ਘਰ ਵਿੱਚ ਹੁਣ ਖੇੜੇ ਹੋਣਗੇ,
ਨੱਚਦੇ ਖੁਸ਼ੀ ਦੇ ਨਾਲ ਵੇੜੇ ਹੋਣਗੇ।
ਓ ਘਰ ਘਰ ਵਿੱਚ ਹੁਣ ਖੇੜੇ ਹੋਣਗੇ,
ਨੱਚਦੇ ਖੁਸ਼ੀ ਦੇ ਨਾਲ ਵੇੜੇ ਹੋਣਗੇ।
ਮੱਥੇ ਤੋਂ ਗੁਲਾਮੀ ਵਾਲਾ ਦਾਗ ਧੁਲਿਆ,
ਪੌਣਾ ਵਿੱਚ ਸਜਰਾ ਖੁਮਾਰ ਘੁਲਿਆ, ਪੌਣਾ ਵਿੱਚ ਸਜਰਾ ਖੁਮਾਰ ਘੁਲਿਆ।
ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਕਿਲੇ ਤੇ ਤਿਰੰਗਾ ਝੁਲਿਆ,
ਪੌਣਾ ਵਿੱਚ ਸਜਰਾ ਖੁਮਾਰ ਘੁਲਿਆ, ਪੌਣਾ ਵਿੱਚ ਸਜਰਾ ਖੁਮਾਰ ਘੁਲਿਆ।
ਤਿਰੰਗਾ ਝੁਲਿਆ, ਤਿਰੰਗਾ ਝੁਲਿਆ, ਤਿਰੰਗਾ।
अब जबकि हम आज़ादी का अमृत महोत्सव मना रहे हैं, तो वे लोग भी हमें याद आते हैं जिन्होंने देश की स्वतंत्रता का सपना देखा और इस सपने को पूरा करने के लिए अपने प्राणों की परवाह भी नहीं की और हंसते हंसते फांसी के तख्तों पर झूल गए। अपने रक्त से इस महान धरा को सींचा, स्वतंत्रता के बीज बोए और आज हम सभी स्वतंत्रता के इस वृक्ष की छाया का आनंद ले रहे हैं।
Now, when we are celebrating Azadi Ka Amrit Mahotsav, the auspicious event of freedom in the form of a festival of grandiose stature, we get reminded of those pious persons who sacrificed their lives even and cared a fig while embracing the gallows.
शहीद भगत सिंह, ऊधम सिंह, करतार सिंह सराभा, सुभाष चंद्र बोस, लाला लाजपत राय, मदन लाल ढींगरा, मंगल पांडे, गदरी बाबे, नामधारी सिख, जलियांवाला बाग के शहीद, आजाद हिंद फौज के सिपाही, बब्बर अकाली व अन्य अनगिनत स्वाभिमानी योद्धा जिन्होंने विभिन्न लहरों, कांडों, मोर्चों तथा आंदोलनों में अपना अमूल्य जीवन देश को समर्पित कर दिया।
They shed their precious blood while dying for lending a new lease of life to the countrymen. While we feel proud of the supreme sacrifices made by these martyrs, We intrinsically and intensely bow before them in reverence.
उन सभी महान शहीदों के बलिदान पर जहां गर्व की अनुभूति होती है, वहीं उनकी देशभक्ति के सन्मुख शीश भी श्रद्धापूर्वक नतमस्तक होता है।
चप्पा चप्पा करदा है गुणगान शहीदां दा, जी गुणगान शहीदां दा। नहीं भुलना नहीं भुलना जी बलिदान शहीदां दा, नहीं भुलना नहीं भुलना जी बलिदान शहीदां दा। चप्पा चप्पा करदा है गुणगान शहीदां दा, जी गुणगान शहीदां दा। नहीं भुलना नहीं भुलना जी बलिदान शहीदां दा, नहीं भुलना नहीं भुलना जी बलिदान शहीदां दा। जलियांवाला बाग गवाह है, ओदे खुदा गवाह है। जलियांवाला बाग गवाह है, ओदे खुदा गवाह है। उत्थों दी हर इट बोलदी, गोली दा हर दाग गवाह है। जांदा ना बेअर्थ कदे बलिदान शहीदां दा, जी बलिदान शहीदां दा। नहीं भुलना नहीं भुलना जी बलिदान शहीदां दा, नहीं भुलना नहीं भुलना जी बलिदान शहीदां दा। हस हस खेड़ी खून दी होली, महंगी जिंदड़ी देश तो भोली। हस हस खेड़ी खून दी होली, महंगी जिंदड़ी देश तो भोली। फांसी दे फंदे तां कंबे, पर उन्हां दी रूह ना डोली। देश दे जर्रे जर्रे ते एहसान शहीदां दा, जी एहसान शहीदां दा। नहीं भुलना नहीं भुलना जी बलिदान शहीदां दा, नहीं भुलना नहीं भुलना जी बलिदान शहीदां दा।
पहन बसंती बाण तुर पए, मौत ब्यावण राण तुर पए। पहन बसंती बाण तुर पए, मौत ब्यावण राण तुर पए। मोदियां तोड़ के कड़ियां, एक नहीं लख जन तुर पए। नाले तुरिया भगत सिंह सुल्तान शहीदां दा, जी सुल्तान शहीदां दा। नहीं भुलना नहीं भुलना जी बलिदान शहीदां दा, नहीं भुलना नहीं भुलना जी बलिदान शहीदां दा। चप्पा चप्पा करदा है गुणगान शहीदां दा, जी गुणगान शहीदां दा। नहीं भुलना नहीं भुलना जी बलिदान शहीदां।
ओजस्वी एवं क्रांतिकारी आंदोलनों सहित शांतिपूर्ण आंदोलनों ने भी राष्ट्र को स्वतंत्र करवाने में महत्वपूर्ण योगदान दिया। इस संदर्भ में हम महात्मा गांधी तथा बाबा राम सिंह को कभी नहीं भूल सकते।
Apart from the impassioned and venturesome movements, peaceful and non-bloody movements also played a pivotal role in wrestling freedom from the tyrannical regime of the British. Owing to these peace-loving warriors, the distinct non-cooperation movement got commenced.
इन अहिंसा समर्थक योद्धाओं के सौजन्य से देश में अंग्रेजों के विरुद्ध असहयोग आंदोलन चल पड़ा। लोगों ने सरकारी नौकरियों का, सरकारी विद्यालयों का, सरकारी अदालतों का, विदेशी कपड़े तथा अंग्रेजों के एक पक्षीय कानून का बहिष्कार करना प्रारंभ कर दिया। महात्मा गांधी, जिनके बारे में पंजाबी लोक गीतों में लिखा है कि बापू दे चरखे ने तेरी तोप नहीं चलन देनी, अर्थात बापू का चरखा अब तेरी तोप नहीं चलने देगा।
It has been extensively eulogized that the spinning wheel of Mahatma Gandhi not only withstood the arrogant might of the British cannons, but also overpowered them. He illumined the potent flame of non-violence, which had spread its light all over the world.
सरकार की नृशंस हिंसा के समक्ष उन्होंने अमन व अहिंसा की ऐसी ज्योति प्रज्वलित की कि जिसका उजियारा विश्व भर में फैल गया।
यह लाठी व लंगोटी वाला महात्मा नवयुग का पैगंबर बन गया। बापू ने स्वयं चरखा चलाकर लोगों को सूत काटने तथा खादी पहनने की ऐसी प्रेरणा दी कि घर घर चरखे चलने लग पड़े।
The great freedom fighter Mahatma Gandhi became the prophet of a new era, which was to commence soon. Bapu Gandhi inspired hosts of Indians to spin the spinning wheels at their homes.
जी कुर्बान जाइए, जी कुर्बान जाइए, जी कुर्बान जाइए, जी कुर्बान जाइए। ਕੱਚੀਆਂ ਕੰਧਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਹੁੰਦੀ ਕਿੰਨੀ ਜਾਨ।
जी कुर्बान जाइए,
ਕੱਚੀਆਂ ਕੰਧਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਹੁੰਦੀ ਕਿੰਨੀ ਜਾਨ।
जी कुर्बान जाइए। देख के हैरान होई जांदा ए जहान।
जी कुर्बान जाइए,
देख के हैरान होई जांदा ए जहान।
जी कुर्बान जाइए, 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 जी कुर्बान जाइए। ना गोरे नूं धुੱਪ डराਉਂਦੀ, ना गोली दी शुक्र। आ आ ला ला ला। ना गोरे नूं धुੱਪ डराਉਂਦੀ, ना गोली दी शुक्र।
रातां नूं बस सौण न दिंदी इक चरखे दी फूकर।
रेशम जरिया नाल लड़ूगा हुण खद्दर दा खान। जी कुर्बान जाइए, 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 जी कुर्बान जाइए।
ਉਹ ਦਿਨ ਦੂਰ ਨਹੀਂ ਜਦ ਮੁੱਕਣੀ ਰਾਤ ਗਮਾਂ ਦੀ ਕਾਲੀ। ਆ ਆ ਲਾ ਲਾ ਲਾ। ਉਹ ਦਿਨ ਦੂਰ ਨਹੀਂ ਜਦ ਮੁੱਕਣੀ ਰਾਤ ਗਮਾਂ ਦੀ ਕਾਲੀ।
ਛਮ ਛਮ ਕਰਦੀ ਆ ਜਾਣੀ ਪਰਬਾਤ ਮੋਤੀਆਂ ਵਾਲੀ।
ਫਿਰ ਸੋਨੇ ਦੀ ਚਿੜੀ ਬਣੂਗਾ ਸਾਡਾ ਦੇਸ਼ ਮਹਾਨ। ਜੀ ਕੁਰਬਾਨ ਜਾਈਏ, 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 ਜੀ ਕੁਰਬਾਨ ਜਾਈਏ। ਖੇਤ ਬੀਜ ਤੇ ਸੁਪਨੇ ਬੀਜੀਆਂ ਲੱਖ ਉਮੰਗਾਂ। ਆ ਆ ਲਾ ਲਾ ਲਾ। ਵਾਕੇ ਖੇਤ ਬੀਜ ਤੇ ਸੁਪਨੇ ਬੀਜੀਆਂ ਲੱਖ ਉਮੰਗਾਂ।
ਸਾਡੇ ਖੇਤ ਕਪਾਹ ਵੀ ਸਾਡੀ, ਸਾਡੀਆਂ ਕੱਚੀਆਂ ਕੰਧਾਂ।
ਇੱਕ ਦਿਨ ਇਸ ਧਰਤੀ ਨੂੰ ਵੇਖੂ ਚੁੱਕ ਚੁੱਕ ਕੇ ਅਸਮਾਨ। ਜੀ ਕੁਰਬਾਨ ਜਾਈਏ, ਜੀ ਕੁਰਬਾਨ ਜਾਈਏ, ਜੀ ਕੁਰਬਾਨ ਜਾਈਏ, ਜੀ ਕੁਰਬਾਨ ਜਾਈਏ, ਜੀ ਕੁਰਬਾਨ ਜਾਈਏ। ਕੱਚੀਆਂ ਕੰਧਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਹੁੰਦੀ ਕਿੰਨੀ ਜਾਨ।
ਜੀ ਕੁਰਬਾਨ ਜਾਈਏ, ਵੇਖ ਕੇ ਹੈਰਾਨ ਹੋਈ ਜਾਂਦਾ ਏ ਜਹਾਨ।
ਜੀ ਕੁਰਬਾਨ ਜਾਈਏ, ਜੀ ਕੁਰਬਾਨ ਜਾਈਏ, ਜੀ ਕੁਰਬਾਨ ਜਾਈਏ, ਜੀ ਕੁਰਬਾਨ ਜਾਈਏ, ਜੀ ਕੁਰਬਾਨ ਜਾਈਏ।
लाखों कुर्बानियां देकर, असहनीय अत्याचार झेलकर, देश के विभाजन का दुखांत सहकर भारतवासियों ने स्वतंत्रता का मुख देखा।
After lakhs of sacrifices and after getting subjected to innumerous incidents of impingement of horrific tortures, still more after undergoing unbearable and horrendous tragedies of the partition, Indians were able to get emancipated from the tyranny of the British. The long-awaited dream of Mahatma Gandhi, as well as that of Sardar Bhagat Singh, got translated into reality.
निस्संदेह स्वतंत्रता उपरांत भारत ने प्रगति के उच्च आयाम स्थापित किए, किंतु विकास के पथ पर चलते हुए देश को अनेक प्रकार की समस्याओं का सामना भी करना पड़ा, जहां बढ़ती हुई जनसंख्या, निरक्षरता, अज्ञानता, बेरोजगारी एवं घोर निर्धनता जैसे विषय राष्ट्र के समक्ष चुनौती बनकर खड़े हैं, वहीं रिश्वतखोरी, अन्याय, अनाचार, भ्रष्टाचार जैसी समस्याएं देश को भीतर ही भीतर खोखला कर रही हैं। आज आजादी के अमृत महोत्सव के अवसर पर अपनी संपन्न विरासत से प्रेरणा लेते हुए देशवासियों, आओ राष्ट्र की खुशहाली के लिए, मानवीय समानता के लिए, आपसी भाईचारे के लिए, अधिकार, सत्य एवं न्याय की रक्षार्थ संघर्ष के मार्ग पर चलें तथा रक्त बहाकर प्राप्त हुई आजादी को बचाएं।
Oh, the countrymen of this great nation, let us vouchsafe on this grand occasion of the eminent ritual and festival of freedom to bulwark for the prosperity, equality, fraternity, justice and communal harmony by straining all our nerves. This pledge and its implementation in letter and spirit will be our real tribute to the freedom fighters. Only this will encompass our real love for our nation. Only and only this will be the actual love for our nation in the concrete particular.
यही होगी महान स्वतंत्रता सेनानियों तथा शहीदों के प्रति सच्ची श्रद्धांजलि, यही होगा सच्चा देश प्रेम और यही होगी सच्ची देशभक्ति।
ओ सोहणियो जवानो,
उठो उठो नीरकानो,
ओ सोहणियो जवानो,
उठो उठो नीरकानो,
आओ देश दी नुहार सवारिए, पानी गंदले ने जेड़े ओ नतारिए। ओ सोहणियो जवानो,
उठो उठो नीरकानो,
ओ सोहणियो जवानो,
उठो उठो नीरकानो,
आओ देश दी नुहार सवारिए, पानी गंदले ने जेड़े ओ नतारिए। सोहणियो जवानो,
उठो उठो नीरकानो,
ओ सोहणियो जवानो,
उठो उठो नी रकानो।
हाले मना विच संगना हनेरे,
हाले दूर बड़ी ज्ञान दी सवेरे।
हाले मना विच संगना हनेरे,
हाले दूर बड़ी ज्ञान दी सवेरे। हाले दूर बड़ी ज्ञान दी सवेरे।
तोड़ दईए ऐसी रीत,
मुक जावे ऊंच नीच।
तोड़ दईए ऐसी रीत,
मुक जावे ऊंच नीच।
दीवे बालिए ते रोशनी खलारिए, आओ देश दी नुहार सवारिए। ओ सोहणियो जवानो,
उठो उठो नी रकानो।
ओ सोहणियो जवानो,
उठो उठो नी रकानो।
साडे मोढियां ते पईयां जिम्मेवारियां,
साडे सामने चुनौतियां ने भारियां।
साडे मोढियां ते पईयां जिम्मेवारियां,
साडे सामने चुनौतियां ने भारियां। साडे सामने चुनौतियां ने भारियां।
अनपढ़ता गरीबी
साडी बनी बेनसीबी।
अनपढ़ता गरीबी
साडी बनी बेनसीबी।
इन्हां कंडियां नूं पैरां चों बुहारिए, आओ देश दी नुहार सवारिए। ओ सोहणियो जवानो,
उठो उठो नी रकानो।
ओ सोहणियो जवानो,
उठो उठो नी रकानो।
ਡੁੱਬ ਨਸ਼ਿਆਂ ਵਿੱਚ ਜਾਣ ਨਾ ਜਵਾਨੀਆਂ,
ਲੈ ਕੇ ਬਹਿ ਜਾਣ ਨਾ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਨਦਾਨੀਆਂ।
ਡੁੱਬ ਨਸ਼ਿਆਂ ਵਿੱਚ ਜਾਣ ਨਾ ਜਵਾਨੀਆਂ,
ਲੈ ਕੇ ਬਹਿ ਜਾਣ ਨਾ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਨਦਾਨੀਆਂ। ਲੈ ਕੇ ਬਹਿ ਜਾਣ ਨਾ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਨਦਾਨੀਆਂ।
ਕਰੀਏ ਕਮਾਈਆਂ,
ਰੁੱਤਾਂ ਕੰਮ ਦੀਆਂ ਆਈਆਂ,
ਉੱਠੋ ਕਰੀਏ ਕਮਾਈਆਂ,
ਰੁੱਤਾਂ ਕੰਮ ਦੀਆਂ ਆਈਆਂ।
ਇਸ ਧਰਤੀ ਦਾ ਕਰਜ਼ਾ ਉਤਾਰੀਏ, ਆਓ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਨੁਹਾਰ ਸਵਾਰੀਏ। ਉੱਠੋ ਸੋਹਣਿਓ ਜਵਾਨੋ,
ਉਠੋ ਉਠੋ ਨੀ ਰਕਾਨੋ,
ਉੱਠੋ ਸੋਹਣਿਓ ਜਵਾਨੋ,
ਉਠੋ ਉਠੋ ਨੀ ਰਕਾਨੋ।
ਆਓ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਨੁਹਾਰ ਸਵਾਰੀਏ, ਪਾਣੀ ਗੰਦਲੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਲਤਾਰੀਏ। ਉੱਠੋ ਸੋਹਣਿਓ ਜਵਾਨੋ,
ਉਠੋ ਉਠੋ ਨੀ ਰਕਾਨੋ,
ਉੱਠੋ ਸੋਹਣਿਓ ਜਵਾਨੋ।
अभी आप सुन रहे थे संगीत रूपक - महक आज़ादी की। यह कार्यक्रम आकाशवाणी जालंधर की प्रस्तुति थी। आइए अब सुनते हैं आकाशवाणी भोपाल की पेशकश जयति जय भारती।
वो भारत जो गहराती रात में हिमालय की चोटी से अपने वैभव को निहारता है।
वो भारत जो अपने वनांचलों में हरियाली के गीत गाता है।
वो भारत जो गंगा की लहरों में प्रार्थना के स्वर सा बहता है।
वो भारत मात्र एक देश नहीं, एक संस्कृति है, एक विचार, एक दर्शन है। उस भारत की आजादी के अमृत पर्व का ये प्रसंग है।
स्वाधीन भारत के 75 वर्षों का उत्सव, आजादी का अमृत महोत्सव।
भारत इस धरती पर उजाले की किरण से लिखी एक अद्भुत कहानी है, जिसकी रोशनी हर अंधेरे से लड़कर फिर फिर जाग उठी, क्योंकि इसकी सनातन संस्कृति ने जन्मभूमि को स्वर्ग से भी महान कहा।
समय के घात प्रतिघात सहते भारत की महागाथा में अनेक आरोह अवरोह हैं। पराधीन भारत के संघर्ष की कैसी कैसी तस्वीरें हैं। 1857 का प्रथम स्वाधीनता संग्राम, तिलक के स्वर में गूंजती स्वराज की हुंकार, महात्मा गांधी की शस्त्र विहीन लड़ाई, भगत सिंह और चंद्रशेखर आजाद जैसे अनगिनत क्रांतिकारियों का बुलंद विद्रोह, सुभाष चंद्र बोस की आगे बढ़ती आजाद हिंद फौज और स्वाधीनता संग्राम का एकीकृत युद्ध घोष वंदे मातरम।
समवेत की इस हुंकार से भारत में आज़ादी का सूर्य उगा और 15 अगस्त 1947 को मुक्त गगन में लहरा उठा तिरंगा।
सौ बार तिरंगे लहराओ, सौ बार तिरंगे लहराओ, तुम आसमान पर छा जाओ, तुम आसमान पर छा जाओ, तुम आसमान पर छा जाओ। सौ बार तिरंगे लहराओ, सौ बार तिरंगे लहराओ, तुम आसमान पर छा जाओ, तुम आसमान पर छा जाओ, तुम आसमान पर छा जाओ। सौ बार तिरंगे लहराओ, सौ बार तिरंगे लहराओ। आशाओं के दीप बनो तुम और धरा को रोशन कर दो।
भारत माँ की फुलवारी में कदम कदम पर चंदन भर दो।
फूल खुशी के खिल जाए तुम झूम झूम कर लहराओ, तुम आसमान पर छा जाओ, तुम आसमान पर छा जाओ। सौ तिरंगे लहराओ, 100 बार तिरंगे लहराओ। सीमाओं के तुम ही रक्षक, साहस वीर जवानों का।
मजदूरों के श्रम की पूजा, सपना तुम्हें किसानों का।
जय जवान तुम कहो तिरंगे, जय किसान भी तुम गाओ। तुम आसमान पर छा जाओ, तुम आसमान पर छा जाओ। 100 बार तिरंगे लहराओ, 100 बार तिरंगे लहराओ।
आजाद भारत के मन में आसमान पर छा जाने की उमंग थी तो विभाजन की टीस भी। देसी रियासतें अखंड भारत के लौह पौरुषीय स्वप्न में विलीन हुईं और विश्व मानचित्र पर एक राष्ट्र भारत की छवि मुस्कुरा उठी।
ये वो भारत था जिसकी आंखों में मयूर पंखी सपने थे और सामने थीं गरीबी और अशिक्षा जैसी अनगिनत चुनौतियां, लेकिन उसके हौसले बुलंद थे। बड़े और दीर्घकालिक लक्ष्यों को छोटी समय सीमाओं में बांटकर पंचवर्षीय योजनाएं बनाई गईं। औद्योगिकरण के जरिए प्रचुर उत्पादन के लक्ष्य को साधा गया। ऊंचे बांध, उन्नत बीज और कृषि शोधों ने हरित क्रांति कर दी।
भारत ने अपनी अथक मेहनत से आम जन के लिए सुख और समृद्धि के द्वार खोल दिए। आज उसके पास कृषि की उन्नत और आधुनिकतम तकनीकें हैं। आज भारत दुनिया में अन्न के बड़े निर्यातक देश के रूप में उभरा है। आजादी के इस अमृत काल ने देखा कि कोरोना जैसी वैश्विक महामारी के कठिन समय में भी भारत के अन्न भंडार खाली नहीं हुए।
गांव में बसने वाली देश की आत्मा अब जन धन योजना की ताकत से सरकारी योजनाओं का सीधा लाभ प्राप्त कर प्रगति पथ पर आगे बढ़ रही है। सबका साथ सबका विकास आज के भारत का संकल्प भी है और आह्वान भी।
मिलके चलो,
चलो मिलके चलो, मिलके चलो, चलो भाई मिलके चलो, चलो भाई मिलके चलो, चलो भाई मिलके चलो, चलो भाई मिलके चलो, मिलके चलो, मिलके चलो, चलो भाई मिलके चलो, चलो भाई मिलके चलो, चलो भाई मिलके चलो, चलो भाई मिलके चलो, मिलके चलो, मिलके चलो, मिलके चलो। ये वक्त की आवाज है, मिलके चलो, मिलके चलो। ये वक्त की आवाज है, मिलके चलो, मिलके चलो, मिलके चलो, मिलके चलो। ये जिंदगी का राग है, मिलके चलो। ये जिंदगी का राग है, मिलके चलो, मिलके चलो, मिलके चलो, चलो भाई मिलके चलो, चलो भाई मिलके चलो, चलो भाई मिलके चलो, चलो भाई मिलके चलो, मिलके चलो, मिलके चलो, मिलके चलो। आज दिल की रंजिशें मिटा के आओ, आज भेदभाव सब भुला के आओ, आज दिल की रंजिशें मिटा के आओ, आज भेदभाव सब भुला के आओ।
आजादी से है प्यार अगर देश से है प्रेम, देश से है प्रेम। आजादी से है प्यार अगर देश से है प्रेम, देश से है प्रेम।
कदम कदम से और दिल से दिल मिला के आओ,
दिल मिला के आओ।
कदम कदम से और दिल से दिल मिला के आओ,
दिल मिला के आओ,
मिलके चलो, मिलके चलो।
जब देश आजाद हुआ तब उसका एक पैर जमीन पर था तो दूसरा आसमान की ऊंचाइयां नापने को तैयार था। विज्ञान और तकनीक के क्षेत्र में होने वाले वैश्विक कीर्तिमानों पर उसकी गहरी नजर थी।
आर्यभट्ट उपग्रह के साथ अंतरिक्ष में भारत के प्रवेश का इतिहास आज मिशन मंगल की अभूतपूर्व सफलता पर गौरव से मुस्कुरा रहा है। भारत के विशद अंतरिक्ष कार्यक्रमों ने सूचना और संचार क्रांति के एक नए युग का सूत्रपात किया है।
किसी भी देश की सड़कों और रेल मार्गों पर व्यक्ति नहीं, विकास चलता है। सड़क और रेल अर्थव्यवस्था की जीवन धाराएं हैं। स्वर्ण चतुर्भुज सड़क योजना ने चारों दिशाओं से भारत को जोड़कर उसके द्रुत विकास का मार्ग प्रशस्त किया और अब प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना द्वारा पक्की सड़कों से गांव-गांव जुड़ रहे हैं।
भारतीय रेल आज दुनिया के सबसे बड़े रेल नेटवर्क में से एक है। बेहतर से बेहतरीन होती रेल सेवाओं ने देश के सर्वांगीण विकास की राहें प्रशस्त की हैं।
संवहनीय विकास की बात करता आज का भारत अक्षय ऊर्जा का पक्षधर है। इसी कड़ी में एशिया का सबसे बड़ा सौर ऊर्जा बिजली घर कुछ समय पहले मध्य प्रदेश के रीवा जिले में स्थापित हुआ।
संवहनीय विकास के लक्ष्य को साधते हुए एशिया का सबसे बड़ा बायो सीएनजी प्लांट गोबरधन इंदौर में स्थापित किया गया है। अवशिष्ट से संपदा का ये नवाचार पर्यावरण से जुड़े हमारे वैश्विक सरोकारों का बड़ा उदाहरण साबित हुआ है। अपने श्रम सिंचित कर्मों से नवनिर्माण का संकल्प लिए ये आज का भारत है।
धरती माता के माथे पर श्रम का तिलक लगाए, जन जन के मन में मेहनत की हम भावना जगाएं। लेकर नई उमंग फूंक दे निष्प्राणों में प्राण, करना नव निर्माण, करना नव निर्माण, करना नव निर्माण, करना नव निर्माण। बन करके सारथी सजन का रथ ले जाए आगे,
भेदभाव को छोड़ जोड़ दे प्रेम भाव के धागे।
बन करके सारथी सृजन का रथ ले जाए आगे।
भेदभाव को छोड़ जोड़ दे प्रेम भाव के धागे।
सुख समृद्धि शांति से सबका करना है कल्याण, करना नव निर्माण, करना नव निर्माण, करना नव निर्माण, करना नव निर्माण।
उजले मन मैले हाथों से अपना भाग्य संवारे।
कर्म योग के मंत्रों की बोले मिलकर जयकारे।
उजले मन मैले हाथों से अपना भाग्य संवारे।
कर्म योग के मंत्रों की बोले मिलकर जयकारे। दैन्य गरीबी अभिशापों से मिले सभी को त्राण। करना नव निर्माण, करना नव निर्माण, करना नव निर्माण, करना नव निर्माण।
आजादी के बाद देश के सामने एक बड़ी चुनौती थी बेरोजगारी, जिससे निपटना आसान नहीं था। लेकिन अकुशल और अशिक्षित लोगों के लिए 100 दिन के रोजगार की गारंटी के साथ मनरेगा की शुरुआत हुई। स्थितियां बदलीं और आज उसके आगे एक और कदम बढ़ाते हुए नया भारत कौशल विकास की बात कर रहा है। कम शिक्षित युवाओं को प्रशिक्षण देकर उनके जीवन में सपनों के नए रंग भर रहा है।
75 वर्षों की इस यात्रा में चुनौतियां कम नहीं थीं। अलगाववाद और आतंकवाद की समस्याएं रह रहकर सिर उठाती रहीं, जिसकी वेदना कश्मीर ने सबसे अधिक सही। लेकिन आज का भारत समर्थ भारत है, जिसने सन 2019 में अनुच्छेद 370 को समाप्त कर एक राष्ट्र, एक ध्वज, एक संविधान के सपने को साकार किया।
पड़ोसी देशों से हुए हमारे युद्धों या आपदा का कोई समय, हमारी तीनों सेनाओं ने हमेशा हमें गर्व से भरा है। भारत की सेना विश्व की विशालतम सेनाओं में से एक है। बीते 75 सालों में हमारी सैन्य शक्ति लगातार बढ़ती गई है और बदले हैं हमारी सेना के तेवर भी, जो आज दुश्मन से सर्जिकल स्ट्राइक की भाषा में बात करती है।
वीरों की कुर्बानी ने इस देश को संवारा है। वीरों की कुर्बानी ने इस देश को संवारा है। वो सोने सा सुंदर भारत जान से हमको प्यारा है। वो सोने सा सुंदर भारत जान से हमको प्यारा है। वीरों की कुर्बानी ने इस देश को संवारा है। वीरों की कुर्बानी ने इस देश को संवारा है।
वो सोने सा सुंदर भारत जान से हमको प्यारा है, वो सोने सा सुंदर भारत जान से हमको प्यारा है, जान से हमको प्यारा है, जान से हमको प्यारा है। कल जो मिली थी आजादी अब तो उसे संजोना है, कल जो मिली थी आजादी अब तो उसे संजोना है। समृद्धि के बीज हमें तो हर मौसम में बोना है, समृद्धि के बीज हमें तो हर मौसम में बोना है। देशभक्ति हर मन में उपजे यही एक सहारा है, यही एक सहारा है, यही एक सहारा है। ओ हो हो।
75 सालों की अपनी विकास यात्रा में भारत ने हर क्षेत्र में अपना परचम लहराया है। विकास के बढ़ते कदम जन जन तक पहुंचे हैं। बच्चे स्वस्थ हुए हैं और महिलाएं सशक्त।
जीवन की आधारभूत आवश्यकताएं पूरी करने हेतु संकल्पित है आज का भारत। प्रधानमंत्री आवास योजना से अपने घर का सपना साकार हो रहा है और नए भारत के प्रयासों में शामिल है हर घर जल का संकल्प भी।
जिस तरह सुविचार हमारे मन, वचन और व्यवहार का अनुशासन है, ठीक उसी तरह स्वच्छता हमारे कर्म का अनुशासन है। स्वच्छता अच्छे स्वास्थ्य का मंत्र भी है। गांधी जी के सपनों को साकार करते हुए देश स्वच्छ भारत के संकल्प के साथ आगे बढ़ रहा है। बड़ी संख्या में शौचालयों का निर्माण इस दिशा में एक उपलब्धि है।
शहरों को स्वच्छता क्रम देने की अभिनव पहल से जन जागरूकता बढ़ी है और भारत एक महकते हुए गुलशन की तरह मुस्कुरा उठा है।
सरस मनोहर सुमन खिले हैं, सरस मनोहर सुमन खिले हैं, उनको आज सजाए। भारत की सुंदर बगिया के हम रक्षक बन जाए। सरस मनोहर सुमन खिले हैं।
भिन्न जाति है, भिन्न धर्म है, प्रांत कई बहुभाषी,
हम अनेक पर एक रहेंगे, हम सब भारतवासी।
सूत्र यही दोहराए।
भारत की सुंदर बगिया के हम रक्षक बन जाए। सरस मनोहर सुमन खिले हैं।
सुख सबका जब बट जाता है, दुख सबका घट जाए। सुख सबका जब बट जाता है, दुख सबका घट जाए।
शोषक शोषित रहे न कोई, वर्ग भेद मिट जाए। भारत की सुंदर बगिया के हम रक्षक बन जाए। सरस मनोहर सुमन खिले हैं।
विपदाएं किसी भी देश के असल सामर्थ्य की पहचान कराती हैं। वैश्विक महामारी कोरोना के संकट ने पूरे विश्व को जिस तरह लाचार कर दिया था, वो अपने आप में एक इतिहास है।
लेकिन इसी कोरोना काल में परिस्थितिजन्य चुनौतियों से जूझते हुए भी भारत ने न सिर्फ रिकॉर्ड समय में कोरोना की वैक्सीन तैयार की, बल्कि देश के साथ साथ विश्व समुदाय तक वैक्सीन की सहायता भी पहुंचाई और विश्व पटल पर एक समर्थ भारत की छवि झिलमिला उठी।
विश्व के सबसे बड़े टीकाकरण अभियान के साथ आज भारत वैक्सीन डोज के नित नए मुकाम को छू रहा है। आपदा में अवसर की तलाश करता भारत आत्मनिर्भरता के नए मापदंड तय कर रहा है।
आज भारत ने अपनी नई वैश्विक पहचान बनाई है। पूरे विश्व की निगाहें तेजी से बढ़ते भारत की ओर हैं। आज का भारत डिजिटल इंडिया है, स्मार्ट इंडिया है। अंग्रेज जिस भारत को सपेरों का देश कहते थे, उसने अपनी ऋषि परंपरा से निकले योग के महत्व से विश्व को परिचित कराया और विश्व ने योग को अपनाया।
विश्व का सिरमौर रहा भारत पुनः विश्व गुरु के रूप में स्थापित होने की राह पर चल पड़ा है, जिसे अपना कहते हुए हर भारतीय गर्व से भर जाता है।
ये है वतन हमारा, ये है वतन हमारा, हिंदुस्तान हमारा, मिटता नहीं जहाँ से, ये है निशान हमारा, हमारा, ये है वतन हमारा, ये है वतन हमारा, हिंदुस्तान हमारा, मिटता नहीं जहाँ से, ये है निशान हमारा, हमारा, ये है वतन हमारा, ये है वतन हमारा, ये है वतन हमारा। लहरी बनी है सागर, लहरी करे उजागर, देखो मुकुट हिमालय, ये है वतन हमारा। प्रहरी बनी है सागर, लहरी करे उजागर, देखो मुकुट हिमालय, ये है वतन हमारा, मिटता नहीं जहाँ से, मिटता नहीं जहाँ से, ये है निशान हमारा, हमारा, ये है वतन हमारा, ये है वतन हमारा, ये है वतन हमारा।
अनंत संभावनाओं का देश भारत आज अपनी आजादी का अमृत महोत्सव मना रहा है। सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, सबका प्रयास, इस भारत की आत्मा में गूंजता प्रगति का महामंत्र है।
हर मन में नई उमंग है, सपनों के नए रंग हैं।
नए क्षितिज के पार खुलता आशाओं का द्वार है।
ये भारत अतीत को पढ़ रहा है, वर्तमान को गढ़ रहा है।
ये भारत अपने स्वर्णिम भविष्य की ओर बढ़ रहा है, जो निश्चित ही होगा एक भारत सर्वश्रेष्ठ भारत।
क्षेत्रीय लोक एवं सुगम संगीत के राष्ट्रीय कार्यक्रम में अभी आप सुन रहे थे akashvani भोपाल की प्रस्तुति जयति जय भारती।